हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं blood and blood circulatory system के एक्सरसाइज क्वेश्चंस। I hope कि इस वीडियो को देखने से पहले आपने इस चैप्टर के थ्योरेटिकल वीडियोस को देख रखा होगा। हमने कुल मिलाकर पांच लेक्चर में इस चैप्टर को ख़त्म किया है, जिसमें कि हर एक कॉन्सेप्ट को कवर कर लिया है। अब हम लोग उसके कुछ एक्सरसाइज क्वेश्चंस करेंगे जिससे कि आपका इस चैप्टर पे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाए। ठीक है, तो इसके हम लोग एक्सरसाइज क्वेश्चंस दो पार्ट में करने वाले हैं। तो ये हमारा पार्ट वन वीडियो रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन को। कोई भी क्वेश्चंस करेंगे तो सिर्फ क्वेश्चन का आंसर नहीं करेंगे, बल्कि वो क्वेश्चन किस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है उस पूरे कॉन्सेप्ट को भी कंप्लीट करते हुए चलेंगे, ताकि आपको हर एक चीज़ पता चल पाए कि किसी भी कॉन्सेप्ट से कैसे क्वेश्चन बन सकता है और कितना इंपॉर्टेंट है वो कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, हीमोग्लोबिन में लोह, लोह यानी आयरन की बात कर रहा है। लोह मतलब किसकी बात कर रहा है, आयरन की बात कर रहा है। किस अवस्था में पाया जाता है, मतलब हीमोग्लोबिन में जो आयरन मॉलिक्यूल है वो किस अवस्था में पाया जाता है, फेरस फॉर्म में या फिर फेरिक फॉर्म में। यही दोनों ऑप्शन में कंफ्यूजन होता है। फेरस यानी Fe plus two और फेरिक मतलब Fe plus three. तो आपका आंसर हो जाएगा फेरस फॉर्म में। किसमें हो जाएगा, फेरस फॉर्म में, यानी Fe plus two के फॉर्म में पाया जाता है। ठीक है, अब हीमोग्लोबिन से जुड़ी कुछ बातें को ध्यान से देखिएगा। तो जो आ, हमारा हीमोग्लोबिन है वो कितना इंपॉर्टेंट है। हमारे हीमोग्लोबिन है क्या, एक पिगमेंट है। क्या है, पिगमेंट है। इसको हम लोग क्या कहेंगे हिंदी में, वर्णक कहेंगे। हिंदी में क्या कहेंगे, वर्णक कहेंगे। वर्णक का काम क्या होता है, ब्लड को कलर प्रोवाइड, किसी भी चीज को कलर प्रोवाइड करता है तो वो वर्णक होता है। ये ब्लड में पाया जाने वाला पिगमेंट है जो कि ब्लड को कलर प्रोवाइड करता है। ब्लड का रंग रेड होता है हीमोग्लोबिन के कारण। ठीक है, और हीमोग्लोबिन किसमें पाया जाता है, तो ब्लड के जो एक आरबीसी कंस्टिट्यूएंट है उसमें पाया जाता है। किसमें, आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। आरबीसी कहने का मतलब हुआ रेड ब्लड सेल। और वन मॉलिक्यूल ऑफ आरबीसी, याद रखिएगा, one molecule of RBC, one molecule of RBC contain 280, 280 haemoglobin, 280 haemoglobin, ठीक है, 280 हीमोग्लोबिन। एक मॉलिक्यूल आरबीसी में लगभग 280 हीमोग्लोबिन होता है। ठीक है, ये बात ध्यान रख लेंगे आप। हीमोग्लोबिन दो पार्ट से मिलकर बना हुआ है, एक होता है हीम पार्ट जिसको आयरन वाला पार्ट कहते हैं, और ग्लोबिन पार्ट जो कि प्रोटीनिशियस पार्ट है। तो हीम पार्ट बहुत कम होता है, लगभग पाँच परसेंट ही होता है, लेकिन ग्लोबिन पार्ट 95% होता है। ठीक है, हिमेटिन पार्ट और ग्लोबिन पार्ट। अब हम लोग बात करते हैं हीम पार्ट में ही क्या आ गया, आयरन। आयरन आ गया तो किस फॉर्म में होता है, तो एफ ई प्लस टू यानी फेरस फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में, फेरस फॉर्म में। और एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल में, एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल में कितना आयरन होता है, तो फोर आयरन होता है। कितना, फोर आयरन होता है। किस फॉर्म में आयरन होता है, तो फेरस के फॉर्म में एफ ई प्लस टू। एक हीमोग्लोबिन में कितने आयरन होते हैं, कितने आयरन होते हैं, फोर। जैसे देखिए एक हीमोग्लोबिन है तो एक, दो, फिर ये तीन, ये चार, जितना रेड दिख रहा है ये हीमोग्लोबिन है। और iron is the binding site, क्या है, binding site, Binding site for oxygen, for oxygen. जैसा कि आपको यदि पता होगा कि हीमोग्लोबिन ब्लड में, ब्लड हीमोग्लोबिन का जो मेन काम है ब्लड में ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करना है। तो ब्लड में जो ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट, जैसे देखिए हीमोग्लोबिन काम कैसे करता है, बिल्कुल बस के जैसा। बस बस क्या करता है, सवारी को लेता है और उसको जगह पे पहुंचा के फिर उतार देता है। जस्ट लाइक that haemoglobin एक बस है जिसमें कि वो आयरन उसका सीट है, आयरन क्या है, सीट है। जैसे बस में सीट होता है ना, जितना सीट है उतना ही आदमी जा पाएगा। तो हीमोग्लोबिन में कितना आयरन है, चार, तो कितना ऑक्सीजन जा पाएगा, चार ऑक्सीजन। तो एक बार में एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल कितने ऑक्सीजन को कैरी कर सकता है, तो चार ऑक्सीजन को। क्यों? क्योंकि उसमें चार ही को आयरन है और iron is the binding site, मतलब वहीं पे ऑक्सीजन जुड़ता है। आयरन कह सकते हैं बस में जैसे सीट होता है वैसे हीमोग्लोबिन में सीट के समान क्या है, आयरन। समझे, जितना आयरन मॉलिक्यूल है उतना ही ऑक्सीजन कैरी कर पाएगा। तो एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल कितना ऑक्सीजन को कैरी करता है, तो फोर ओ टू मॉलिक्यूल को, कितना, चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को कैरी करता है। ठीक है, फिर आप लोग देख सकते हैं इसमें कितने अल्फा चेन होते हैं, कितने बीटा चेन, ये सब ग्लोबुलिन चेन है, प्रोटीन चेन होता है। तो दो अल्फा चेन होते हैं, दो अल्फा चेन होते हैं और टू बीटा चेन होते हैं। याद रखिएगा, two alpha chain, two beta chain. तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि आरबीसी में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। एक मॉलिक्यूल ऑफ आरबीसी में लगभग दो सौ अस्सी हीमोग्लोबिन होता है। एक हीमोग्लोबिन में चार आयरन होता है, चार आयरन, और आयरन फेरस के फॉर्म में होता है, और iron is the binding site for oxygen. जैसे कहता है कि इस ए बस, बस में कैसे कितना सीट है उतने आदमी बैठ सकता है, वैसे एक हीमोग्लोबिन में चार एगो आयरन है तो चार एगो ऑक्सीजन को वो कैरी कर सकता है। तो एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल कितना ऑक्सीजन कैरी कर सकता है, चार ऑक्सीजन कैरी कर सकता है। और हीमोग्लोबिन एक पिगमेंट है, वर्णक है, जो कि ब्लड को कलर प्रोवाइड करता है। और इसका जो मेन काम है, इंपॉर्टेंट वर्क है, मेन फंक्शन है, वो ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन करना है। मतलब पूरे ब्लड में रक्त के पर, क्या कहते हैं, पूरे ब्लड में जो ऑक्सीजन की परवाह करी वो क्या करी, तो हीमोग्लोबिन। ठीक है, समझ में आ रहा है ना, हीमोग्लोबिन करेगा। ओके, चलिए डन हो गया ये क्वेश्चन। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, रुधिर की उत्पत्ति भ्रूण के किस स्तर से होती है? तो रुधिर की उत्पत्ति भ्रूण के किस स्तर से होती है? भ्रूण का स्तर कितना होता है, तीन। याद है, एम्ब्रियोनिक जो लेयर होता है वो कितना होता है, तीन होता है। एक होता है एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड इंडोडर्म। जो सबसे बाहरी होता है वो एक्टोडर्म होता है, उसके बाद मीजोडर्म होता है, उसके बाद इंडोडर्म होता है। ये एक्टोडर्म हो गया, ये मीजोडर्म हो गया, ये इंडोडर्म हो गया। ठीक है, सबसे भीतरी वाला। तो जितना भी ब्लड से रिलेटेड, जितना भी ब्लड से रिलेटेड है, ब्लड हो गया, ब्लड वेसल्स हो गया, या फिर हार्ट हो गया, या फिर कुछ भी आर्टरी वेन कुछ भी हो गया, यानी जो भी हमारे ब्लड वेसल से यानी परिसंचरण तंत्र से रिलेटेड ऑर्गन है या फिर कोई भी उसका पार्ट है, वो सभी चीज का जो उत्पत्ति होता है वो किस स्तर से होता है, तो मीजोडर्मल से होता है। किससे होता है, मीजोडर्मल से होता है। तो ब्लड का भी उत्पत्ति किससे होगा, मीजोडर्मल से होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, हमारा जो मांसपेशी है, मसल्स, वो हुआ मेसोडर्मल से उत्पत्ति होता है। हमारा पूरा बॉडी इसी तीनों लेयर से बना हुआ है। बड़ा भ्रूण जो है ना शुरुआती तीन स्तर बनता है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म, और इसी में से सारी चीजें बनती है। तो ये मेसोडर्म वाला पार्ट है, इससे हमारे पूरे ब्लड, ब्लड से रिलेटेड जितने भी सर्कुलेटरी सिस्टम से रिलेटेड ऑर्गन्स हैं वो सभी बनते हैं, प्लस मसल्स वगैरह सब मेसोडर्मल ओरिजिन से ही बनते हैं। ठीक है, तो रुधिर की उत्पत्ति जो भ्रूण के किस स्तर से होती है, तो मेसोडर्मल से होती है। किससे? मेसोडर्म से होती है। ठीक बात, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। निम्न में से किसके रुधिराणु में केंद्रक पाया जाता है? किसके रुधिराणु में केंद्रक पाया जाता है? तो आपको हम बताए थे रुधिराणु कहने का तात्पर्य यहाँ पे क्या आ रहा है, आरबीसी आ रहा है। तो आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है तो नहीं, न्यूक्लियस, मैच्योर आरबीसी में न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। लेकिन एक्सेप्शन था, एक्सेप्शन था, वो कौन कौन था? Camel, camel and llama, camel and llama, यानी ऊंट और लामा में क्या होता है, ऊंट और लामा का केंद्रक क्या होता है, रुधिराणु यानी आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है। तो किसके रुधिराणु में केंद्रक पाया जाएगा? तो ऊंट के रुधिराणु में केंद्रक पाया जाएगा। ठीक है, निम्न में से किसके रुधिराणु में केंद्रक पाया जाता है? तो ऊंट के, के जो रुधिराणु है उसमें केंद्रक पाए जाते हैं। ठीक है, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, स्तनधारियों को एरिथ्रोसाइट में अनुपस्थित होते हैं। स्तनधारियों के एरिथ्रोसाइट में क्या अनुपस्थित होता है? मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि स्तनधारी, जो इतने स्तनधारी कहने का मतलब क्या हुआ, मैमल्स। क्या हुआ, मैमल्स। ठीक है, जो कि अपने बच्चों को स्तनपान कराते हैं यानी दूध पिला करके रखता है, उसको हम लोग स्तनधारी कहते हैं यानी मैमल्स कहते हैं। तो मैमल्स के एरिथ्रोसाइट में, एरिथ्रोसाइट कहने का मतलब क्या हुआ, आरबीसी। एरिथ्रोसाइट मतलब क्या हुआ, आरबीसी। तो अनुपस्थित होते हैं। तो आरबीसी में क्या क्या अनुपस्थित होता है? तो अभी तो हमने देख लिया कि आरबीसी में केंद्रक तो नहीं होता है। तो याद रखिएगा आरबीसी का शेप कैसा होता है, तो बाय कॉनकेव होता है। इधर से भी चपटा मतलब क्या होता है ना, इस टाइप का शेप होता है, ये इस टाइप का शेप होता है, इधर से चपटा इधर से चपटा। तो बहुत कम ही सेल ऑर्गेनेल इसमें पाए जाते हैं, ना ही केंद्रक पाया जाता है, ना ही गोल्जी बॉडी पाया जाता है, ना ही सेंट्रोल पाया जाता है, इस तीनों में से कुछ भी नहीं पाया जाता है। ठीक है, स्तनधारियों में माइटो सॉरी आरबीसी में माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं पाया जाता है। ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा ये सभी, ऐसा नहीं कि केंद्रक मार दीजिएगा, ये सभी कुछ नहीं पाया जाता है। स्तनधारियों का जो आरबीसी होता है उसमें ना ही केंद्रक होता है, ना ही गोल्जी काय होता है, ना ही सेंट्रियोल होता है, ना ही माइटोकॉन्ड्रिया होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। निम्न में से कौन ग्रेनुलोसाइट नहीं है? निम्न में से कौन सा ग्रेनुलोसाइट नहीं है? तो हमने इसका क्लासिफिकेशन आपको बताया था कि पूरे ब्लड को दो पार्ट्स में बांटा जाता है, एक होता है प्लाज्मा और एक होता है फॉर्म्ड एलिमेंट्स। प्लाज्मा कितना परसेंट, फटाफट आप लोग बताते चलिए। प्लाज्मा कितना परसेंट, पचपन परसेंट। तो फॉर्म्ड एलिमेंट्स कितना परसेंट, फोर्टी फाइव परसेंट। अब प्लाज्मा में क्या क्या हो सकता है, मेनली क्या होता है, वाटर होता है। मेनली क्या होता है, वाटर होता है। कितना, नब्बे से बिरानवे परसेंट, नब्बे से बिरानवे परसेंट। उसके बाद क्या होता है, प्रोटीन होता है। कितना, छः से सात परसेंट। कौन कौन सा प्रोटीन, एल्ब्यूमिन, फाइब्रिनोजन और ग्लोबुलिन, ठीक है। और कुछ इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह होते हैं और amino acid, nutrients, nitrogen waste होते हैं, उतना आपको पढ़ना नहीं है। फिर फॉर्म्ड एलिमेंट्स में तीन टाइप्स होता है, ल्यूकोसाइट जिसको हम लोग डब्ल्यूबीसी कहते हैं, फिर प्लेटलेट्स जिसको हम लोग क्या कहते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं, और एरिथ्रोसाइट जिसको हम लोग आरबीसी कहते हैं, ठीक है। तो हम लोग का मेनली क्वेश्चन क्या है कि डब्ल्यूबीसी का क्लासिफिकेशन होता था ना, ग्रेनुलोसाइट और ए ग्रेनुलोसाइट, तो कौन सा, यही क्वेश्चन है कि कौन सा ग्रेनुलोसाइट में नहीं है। तो ग्रेनुलोसाइट किसको कहते हैं, याद रखिएगा, जिसमें ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट है। और ग्रेन्यूल्स क्या होता है, दाना। तो ग्रेन्यूल्स जिसमें प्रेजेंट होगा वो उसको हम लोग फील कर पाएंगे, उसको क्या कर पाएंगे, फील कर पाएंगे। जिसमें दाना दाना होगा उसको हम लोग छुएंगे तो फील कर पाएंगे। तो ग्रेनुलोसाइट में वही होता है जिसके लास्ट में क्या लगा हुआ है, फिल्स लगा हुआ है। जिसके, जिसके लास्ट में क्या लगा हुआ है, फिल्स। तो न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल, इओसिनोफिल। तो ग्रेनुलोसाइट में क्या क्या आ जाएंगे, न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स एंड इओसिनोफिल। और एक ग्रेनुलोसाइट में आते हैं लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, न्यूट्रोफिल, बेसोफिल, इओसिनोफिल। अब क्वेश्चन देखिए, पढ़िए क्या है, कौन सा ग्रेनुलोसाइट में नहीं है। ग्रेनुलोसाइट में नहीं है जिसमें फिल नहीं लगा होगा, जिसमें फिल नहीं लगा होगा वो ग्रेनुलोसाइट नहीं होगा। इसमें तो फिल लगा हुआ है यानी ग्रेनुलोसाइट है। फिर इसमें भी फिल लगा हुआ है ग्रेनुलोसाइट है, इसमें भी फिल लगा हुआ है ग्रेनुलोसाइट है, मतलब लिम्फोसाइट में नहीं लगा हुआ फिल यानी ग्रेनुलोसाइट नहीं है। क्लियर हुआ, समझ में आई आपको? कुछ और अभी फिल नहीं करना है, अभी क्वेश्चन फिल करना है, ठीक। चलिए नेक्स्ट, नहीं तो आ, हम समझ रहे हैं आप लोग क्या क्या फील करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, परासरण अर्थात डायस्टोल के समय क्या होता है। डायस्टोल हमने बताया था कि हार्ट, जो हमारा हार्ट होता है, हमारा जो हार्ट है वो क्या होता है, एक बार सिस्टोल होता है फिर डायस्टोल होता है, मतलब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट भी करता है और रिलैक्स भी करता है। तो कॉन्ट्रैक्शन को, जब कॉन्ट्रैक्शन होता है, कॉन्ट्रैक्शन सॉरी कॉन्ट्रैक्शन जिसको हम लोग क्या कहते हैं, संकुचन होता है, उसको हम लोग सिस्टोल कहते हैं। क्या कहते हैं, सिस्टोल हो रहा है। और जब रिलैक्स होता है हार्ट, क्या होता है, रिलैक्स होता है, तो उसको हम लोग डायस्टोल कहते हैं। क्या कहते हैं, डायस्टोल कहते हैं। सिस्टोल डायस्टोल, ठीक है। रिलैक्स होता है तो क्या हुआ, डायस्टोल हुआ। तो डायस्टोल के समय क्या होता है, तो देखिए जब हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उससे याद है, जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो उससे ब्लड बाहर निकलेगा। कोई भी चीज को चेपेंगे, जैसे कि फुकना ले लीजिए, बैलून जगह कहते हैं, फुकना समझ रहे हैं ना, वो फुकना नहीं होता फुलाते हैं जिसको, हाँ वही वही फुकना को आप देख लीजिए, उसको पचकाइएगा तो उससे क्या होगा, अगर उसमें पानी भरा हुआ है तो क्या होगा, बाहर होगा। तो just like that heart, heart है, हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, सिस्टोल करेंगे, अगर दबाएंगे तो उससे रक्त बाहर जाएगा, और यही उसमें क्या होगा, उसको फैलाएंगे तो वापस रक्त अंदर की ओर आएगा। तो वही बात है कि परासरण के समय यानी डायस्टोल के समय होता क्या है, तो रक्त हृदय के अंदर आता है, रुधिर हृदय में आता है, रुधिर क्या आता है, हृदय में आता है, ठीक है।
समझ रहे हैं ना, रुधिर हृदय में आता है। क्लियर, डायस्टोल के समय, ओके, और कंट्रैक्शन के समय रुधिर हृदय से निकलता है। क्लियर, चलिए अब हम लोग का ये क्वेश्चन हो गया। छठा क्वेश्चन पे आते हैं। नीले रंग का रुधिर पाया जाता है। अभी तक तो हम लोग लाल रंग का रुधिर पढ़े हैं। जी हाँ, नीले रंग का रुधिर पाया जाता है ऑक्टोपस में। किसमें? ऑक्टोपस में। ऑक्टोपस किस फैमिली से बिलोंग करता है, किस फाइलम से? तो मोलास्का। किससे? मोलास्का। तो ऑक्टोपस में जो नीला रंग होता है उसमें क्या होता है ना, क्या पाया जाता है? हीमोसाइनिन नाम का वर्णक पाया जाता है। हीमो हीमोसाइनिन, याद रखिएगा हीमोसाइनिन, जिस वजह से वो नीला रंग होता है। और हीमोसाइनिन का जो मेन एलिमेंट है वो कॉपर है। वो क्या है? कॉपर है। जैसे कि हीमोग्लोबिन का क्या है? आयरन है। हीमोग्लोबिन का आयरन है, तो हीमोसाइनिन के कारण ये इसका रंग नीला रंग हो जाता है। और ये किस में पाया जाता है? तो मोलास्का में पाया जाता है, यानी ऑक्टोपस में। तो नीले रंग का रुधिर जो पाया जाता है वो किस में पाया जाता है? मोलास्का में पाया जाता है। क्लियर हो गया, मोलस्का में पाया जाता है। नीले रंग का रुधिर किसमें पाया जाता है? तो मोलस्का में पाया जाता है। समझ रहे हैं ना? चलिए डन। अब हम लोग बात करते हैं किसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हीमोसाइनिन श्वसन वर्णक में पाया जाता है। हीमोसाइनिन जो श्वसन वर्णक है उसमें कौन सा एलिमेंट पाया जाता है? तो हमने बता दिया है कॉपर। किस कौन सा पाया जाता है? कॉपर। और हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? आयरन। हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? आयरन। ठीक है, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर में लाल रुधिर कणिकाओं की संख्या में असाधारण वृद्धि कहलाती है। यानी अगर कोई ब्लड है तो ब्लड में अचानक से आरबीसी की संख्या बढ़ जाए, अचानक से आरबीसी की संख्या बढ़ जाए तो कौन सा केस कहलाता है? तो उसको हम लोग पॉलीसाइथीमिया कहते हैं। क्या कहते हैं? पॉलीसाइथीमिया कहते हैं। क्या कहते हैं? पॉलीसाइथीमिया कहते हैं। फिर एनीमिया क्या है? तो एनीमिया कहते हैं जब ब्लड का अमाउंट कम हो जाता है, यानी आरबीसी का अमाउंट क्या हो जाएगा, सॉरी आरबीसी बहुत कम हो जाएगा, तो उसको हम लोग एनीमिया कह सकते हैं। यानी ब्लड का अमाउंट यदि कम होता है, ब्लड की कमी को हम लोग क्या कहते हैं? एनीमिया कहते हैं। और इसी का जो अगर जो ब्लड का कमी बहुत कम हो गया, इसको हम लोग एक और टर्म देते हैं एरिथ्रो, आरबीसी अगर कम हो गया कहा जाए, इसको हम लोग कह सकते हैं एरिथ्रोसाइटोपिनिया। क्या कहेंगे? एरिथ्रोसाइटोपिनिया। क्या कहेंगे? एरिथ्रोसाइटोपिनिया। ठीक है, चलिए त्रिवलनी कपाट किसके बीच होता है? त्रिवलनी कपाट यानी ट्राइकस्पिड वाल्व। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? ट्राइकस्पिड वाल्व की बात कर रहे हैं। ट्राइकस्पिड वाल्व किसके बीच प्रेजेंट होता है? तो हमारा हार्ट है, इधर है राइट एट्रियम, ये है right ventricle, left atrium, left ventricle. तो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच जो वाल्व प्रेजेंट होता है उसको हम लोग ट्राइकस्पिड वाल्व कहते हैं, और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच जो प्रेजेंट होता है उसको हम लोग बाइकस्पिड वाल्व कहते हैं। इसका एक और नाम है मिट्रल वाल्व। याद ऐसे रखना है कि ट्राई यानी ज्यादा वाला है, बाय यानी कम वाला है। तो ट्राई ज्यादा है तो ज्यादा तरफ होगा, तो राइट की तरफ होगा। राइट कैसे ज्यादा है तो कितना अक्षर है, एक दो तीन चार पांच अक्षर का राइट शब्द है, लेकिन ये लेफ्ट चार अक्षर का है तो लेफ्ट शब्द में भी कम है तो इसमें बाय वाला होगा। ठीक है, उसमें ज्यादा वाला होगा। तो ट्राइकस्पिड किसमें हो? दाएं आलिंद एवं दाएं निलय के बीच में। किसमें? दाएं आलिंद व निलय के बीच में होगा ये ट्राइकस्पिड वाल्व। याद हो जाई, समझ रहे ना? और लम्हे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग बात में। सबसे बड़ी लसिका ग्रंथि है। लसिका ग्रंथि हम लोग क्या होता है? तो लिम्फेटिक ग्लैंड की बात कर रहे हैं। तो याद रखिएगा लिम्फ होता क्या है? लिम्फ हमारा टिश्यू फ्लूइड है। क्या है? एक टिश्यू फ्लूइड है, उत्तक द्रव्य है जो कि रंगहीन होता है, कलरलेस होता है। क्या होता है? कलरलेस होता है, जो कि क्या करता है? हमारे बॉडी में इम्यून सिस्टम को हेल्प करता है। क्या करता है? इम्यून सिस्टम में हेल्प करता है। किसमें? इम्यून सिस्टम को बढ़ाने में। तो उसी से रिलेटेड लिम्फेटिक ग्लैंड्स हैं। तो उस लिम्फेटिक ग्लैंड में जो सबसे बड़ी लिम्फेटिक ग्लैंड है, सबसे बड़ी लसिका ग्रंथि है, वो कौन सी है? प्लीहा यानी स्प्लीन। क्या है? Spleen is the largest lymphatic gland. याद रखिएगा, spleen is the largest lymphatic gland. अब स्प्लीन के बारे में क्या क्या याद रखना है? तो याद रखिएगा स्प्लीन में ही आरबीसी का क्या कहते हैं, graveyard of RBC, graveyard of RBC कह सकते हैं। ग्रेवयार्ड मतलब कब्रगाह। आरबीसी का कब्रगाह किसको कहते हैं? आरबीसी का कब्रगाह किसको कहते हैं? आरबीसी का कब्रगाह यानी आरबीसी का कब्रिस्तान प्लीहा को कहा जाता है। वहीं पे जाकर के सारे आरबीसी जो मरे हुए होते हैं वो स्टोर होते हैं, ठीक है। और स्प्लीन को ब्लड बैंक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Blood bank. स्प्लीन को क्या कहते हैं? प्लीहा को ब्लड बैंक कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुधिर का थक्का जमने की क्रिया में सहायक होता है। तो क्लॉटिंग फैक्टर्स क्या हैं? हिपैरिन तो एंटी क्लॉटिंग फैक्टर है जो कि ब्लड को कोएगुलेट नहीं होने देता है, ठीक है। हिपैरिन क्या है? एंटी कोएगुलेंट है ना, जो कि ब्लड को क्लॉट होने ही नहीं देता है, ठीक है। तो हिस्टामिन सेरोटोनिन तो अलग चीज है। तो मेनली जो आपका रक्त को थक्का जमने में क्रिया में सहायक होता है वो क्या होता है? प्रोथ्रोम्बिन। क्या? Prothrombin, prothrombin, thrombin, platelets, calcium, ये सभी चीज़ें, फाइब्रिनोजेन, ये सभी चीज़ें क्या हैं? क्लॉटिंग फैक्टर्स हैं, ठीक है। चलिए, रुधिर का थक्का जमने की क्रिया में कौन सहायक होता है? तो प्रोथ्रोम्बिन सहायक होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं हम लोग। भ्रूणीय अवस्था में लाल रुधिर कणिकाएं बनती हैं। तो जो हम लोग का जो देखिए एडल्ट स्टेज में जो आरबीसी का फॉर्मेशन होता है वो कहाँ होता है? बोन मैरो में। किसमें होता है? बोन मैरो में। और वो भी कौन सा बोन मैरो में बताइए? रेड बोन मैरो में। क्या बोलेंगे? Red bone marrow. आरबीसी का फॉर्म फॉर्मेशन किसमें होता है? रेड बोन मैरो में होता है, यानी लाल अस्थि सॉरी अस्थि मज्जा में होता है, ठीक है। लेकिन अगर एम्ब्रियोनिक स्टेज की बात करें, जब बच्चा पेट में होता है, गर्भ में होता है, उस समय जो उसका होता है फॉर्मेशन वो किस में होता है? आप लीवर में कह सकते हैं, लीवर में होता है, स्प्लीन में होता है और मिजेनकाइमा, मिजेनकाइमा भी कह सकते हैं क्योंकि मिजोडर्मल ही ओरिजिन है ना, तो मिजेनकाइमा में होता है। तो आपका जो भ्रूणीय अवस्था में लाल रुधिर कणिकाएं बनती हैं यकृत में बनती हैं, प्लीहा में, मिजेनकाइमा में, इन सभी में बनती हैं, ठीक है। लेकिन जब बड़ा हो जाता है तो वही अस्थि मज्जा में जो चिकन पीस का लंबा वाला हड्डी होता है ना, लंबी वाली हड्डी के बीच में जो गैप होता है, तो वैसे ही हम लोग में भी जो लंबे हड्डी है उसमें जो बीच में गैप है उसी में रेड बोन मैरो होता है, ठीक है।
चलिए डन। नेक्स्ट है हमारा क्या, मानव में हृदय स्पंदन होता है। मानव में जो हृदय स्पंदन होता है वो क्या होता है, मतलब हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन जो होता है वो किस बेसिस पे होता है। तो याद रखिएगा हमारा जो हार्ट है, ह्यूमन हार्ट है, वो खुद से अपने कॉन्ट्रैक्शन को इंपल्स करता है। जिसमें कि हार्ट में क्या होता है, ऐसे नोड प्रेजेंट होता है, तो ऐसे नोड को इंपल्स जनरेट करता है, पूरा खुद से हार्ट कंट्रैक्ट करता है। जो खुद से अपने कॉन्ट्रैक्शन प्रॉपर्टी को शो करे उसको हम लोग मायोजेनिक कहते हैं। क्या कहते हैं, मायोजेनिक कहते हैं। तो उसको न्यूरोजेनिक नहीं है। ये हमारा क्या है, हार्ट कॉन्ट्रैक्शन इज मायोजेनिक, यानी पेशीजनक स्पंदन करता है, यानी मायोजेनिक स्पंदन। क्या हो जाएगा, मानव में जो हृदय स्पंदन होता है वो पेशीजनक अर्थात मायोजेनी होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग। ए बी ओ रुधिर वर्ग की खोज की थी, बताइए A B O blood group की खोज किसने की थी, आप लोग बताइए। लेमार्क ने, लेमार्क ने, डार्विन ने, लैंडस्टीनर ने या ह्यूगो डिवरीज ने। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, लैंडस्टीनर ने। किसने एबीओ ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी, लैंडस्टीनर ने। और कहेगा कि ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम यानी परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की थी, परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की थी यानी सर्कुलेटरी सिस्टम की खोज, तो विलियम हार्वे। क्या हो जाएगा, विलियम हार्वे। क्या हो जाएगा, William Harvey. ABO blood group की खोज किसने की थी, ब्लड ग्रुपिंग की खोज किसने की थी, विलियम हार्वे ने। ठीक है, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इनमें से कौन सा लिम्फॉइड अंग नहीं होता है? लिम्फॉइड यानी लिम्फेटिक ऑर्गन। तो लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में आपको ज़्यादा तो कुछ पढ़ाया नहीं गया है, मैं पढ़ाया नहीं, ज़्यादा पढ़ना नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत जान लीजिए। लिम्फेटिक ऑर्गन आपको मैं बता दिया लिम्फ क्या है, तो लिम्फ हमारे बॉडी का टिश्यू फ्लूइड है जो कि हमारे बॉडी के लिए इम्यून रिस्पॉन्स में हेल्प करता है, यानी क्या, और कलरलेस फ्लूइड है, यानी कि इसका रंग नहीं होता है। ठीक है, इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं लसिका। क्या कहते हैं लिम्फ को? लसिका कहते हैं। ठीक है, ये हमारा लिम्फॉइड ऑर्गन होता क्या क्या है, तो ध्यान रखिएगा जो भी इम्यून से रिलेटेड है, जैसे कि आपका हो गया, मैं कुछ कुछ लिख देता हूँ। सबसे पहले तो लिम्फ आएगा, इसके अंतर्गत में लिम्फ आएगा। जैसे ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है ना, उसी तरीके से लिम्फेटिक सर्कुलेटरी सिस्टम है, तो लिम्फेटिक सिस्टम है, तो जिस तरीके से पूरे ब्लड बॉडी में सर्कुलेट करता है वैसे लिम्फ पूरे बॉडी में सर्कुलेट करता है। तो उसी तरीके से उसमें क्या है, ब्लड है, हार्ट है, ब्लड वेसल्स है, आर्टरी है, वेन है, उसी तरीके से इसमें होता है। लिम्फेटिक ऑर्गन कौन कौन से हो जाएंगे, लिम्फ हो जाएंगे, लिम्फेटिक वेसल्स हो जाएंगे, क्या हो जाएंगे, लिम्फेटिक वेसल्स हो जाएंगे। फिर क्या आ जाएगा उसके बाद आपका हो जाएगा स्प्लीन, जो कि सबसे बड़ी लिम्फेटिक ग्लैंड है। फिर थाइमस, फिर हमारा क्या हो जाएगा टॉन्सिल, टॉन्सिल, ये सब जितने भी टॉन्सिल हमारे गले के पास प्रेजेंट होता है, जो भी हमारे बॉडी के लिए इम्यून रिस्पॉन्स का हेल्प में करता है, वो सभी लिम्फेटिक ऑर्गन में अंतर आता रहते हैं। जैसे कि स्प्लीन हो गया, थाइमस हो गया, टॉन्सिल हो गया। फिर आप हम लोग का बात कर सकते हैं, ये होता है क्या, बोन मैरो, <coughs> बोन मैरो भी हमारा लिम्फेटिक सिस्टम के अंतर्गत आता है। ये सभी चीजें, ये सब चीज इस लिस्ट याद रख लीजिएगा, spleen, thymus, tonsil, bone marrow. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कौन सा लिम्फेटिक अंग नहीं है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थाइमस, तिल्ली, टॉन्सिल, तिल्ली स्प्लीन को ही कहते हैं, स्प्लीन को ही कहते हैं, ठीक है। थाइमस तो होता है, स्प्लीन भी होता है, टॉन्सिल भी होता है, यकृत लीवर नहीं होता है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, लीवर। क्या हो जाएगा आंसर, लीवर। आंसर क्या हो जाएगा, यकृत, ठीक है। तो इनमें से कौन सा लिम्फाइड अंग अंग नहीं है, तो यकृत लिम्फाइड अंग नहीं है, ठीक है, डन। चलिए नेक्स्ट में आते हैं हम लोग, सर्वग्राही रुधिर वर्ग है। सर्वग्राही रुधिर वर्ग कहने का तात्पर्य हुआ कि वो ब्लड ग्रुप जो किसी से यूनिवर्सल रेसिपिएंट हो, किसी से भी एक्सेप्ट कर सकता हो, तो वो कौन है, तो एक्सेप्टर जो है वो ए बी ब्लड ग्रुप होता है। A B blood group is the universal acceptor, universal acceptor. और यूनिवर्सल डोनर कौन है, यूनिवर्सल बताइए, यूनिवर्सल डोनर कौन सा है, तो ओ ब्लड ग्रुप, ठीक है। और ए बी ब्लड ग्रुप में कौन सा एंटीजन कौन सा एंटीबॉडी होगा बताइए, पूछा जाता है क्यों A B group, A B blood group universal acceptor है, इसलिए यूनिवर्सल एक्सेप्टर है क्योंकि ब्लड ग्रुप में याद है ना हमने बताया था थ्योरेटिकल में कि जो ब्लड ग्रुप होता है वही उसका एंटीजन होता है और उसकी उल्टी एंटीबॉडी होती है। यानी एंटीजन यदि ब्लड ग्रुप ए बी है तो उसमें एंटीजन ए भी होगा, एंटीजन बी भी होगा, लेकिन एंटीबॉडी कोई प्रेजेंट नहीं होगा क्योंकि इसमें दोनों एंटीजन है, इसी कारण से ये सबसे ब्लड ग्रुप ले सकता है, ठीक है। और ब्लड ग्रुप ओ में कोई एंटीजन प्रेजेंट नहीं होता है, जबकि एंटीबॉडी ए भी प्रेजेंट होता है, बी भी प्रेजेंट होता है, इसीलिए ये सबको दे सकता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, blood group A B is the universal acceptor and blood group O is the universal donor. और ए बी क्यों है एक्सेप्टर, क्योंकि इसमें दोनों एंटीजन पाए जाते हैं, कोई एंटीबॉडी नहीं पाई जाती, इसलिए यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, सबसे ले सकता है। और ब्लड ग्रुप ओ, इसमें क्योंकि दोनों ब्लड ग्रुप है कि दोनों एंटीबॉडी प्रेजेंट है, इस कारण से ये क्या होता है, यूनिवर्सल डोनर होता है। डन। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, आरएच कारक की खोज किसने की थी, आरएच फैक्टर की खोज किसने की थी। आरएच फैक्टर होता क्या है, तो blood group A B O A B होता है, लेकिन पॉजिटिव निगेटिव भी होता है। जिसमें आरएच फैक्टर प्रेजेंट है वो आरएच पॉजिटिव हो जाता है, जो नहीं है वो निगेटिव हो जाता है, ठीक है। तो आरएच फैक्टर किसमें देखा गया था, सबसे पहले कहाँ से लिया गया, rhesus, R H U S U S, rhesus नाम के, रीसस नामक बंदर से दिया गया। किसमें, रीसस नामक बंदर से लिया गया है आरएच फैक्टर। इसकी खोज सर्वप्रथम किसने की थी, तो आरएच फैक्टर की खोज सर्वप्रथम लैंड स्टीनर एवं वीनर नाम के वैज्ञानिक ने की थी। किसने किसने, लैंड स्टीनर एवं वीनर नाम के वैज्ञानिक ने की थी। तो आरएच फैक्टर की खोज किसने की थी, लैंड स्टीनर एवं वीनर ने की थी। डन। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, विश्व में लगभग कितने प्रतिशत आरएच लोग होते हैं, कितने प्रतिशत लोग आरएच होते हैं, यानी आरएच पॉजिटिव है या आरएच निगेटिव है। तो विश्व में कुल मिलाकर 85% लोग लगभग आरएच पॉजिटिव होते हैं, आरएच पॉजिटिव होते हैं और आरएच निगेटिव लगभग 15% होते हैं, ठीक है। और आपको जानकर आश्चर्य होगा हम्म, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि इंडिया यानी भारत में लगभग 97% पीपल आर एच पॉजिटिव है, 97% पीपल आर एच पॉजिटिव हैं, ठीक है। ये इंडिया का डाटा है, ये वर्ल्ड का डाटा है। तो वर्ल्ड का पूछ रहा है आर एच पॉजिटिव कितने लोग हैं, तो 85%, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के हृदय के किस भाग में अशुद्ध रुधिर होता है? अशुद्ध रुधिर किस भाग में होता है? तो ब्लड में याद रखिएगा हमारा जो ह्यूमन हार्ट है उसको चार पार्ट्स में बांटा गया और दो साइड में, एक होता है राइट साइड, एक होता है लेफ्ट साइड, एक होता है लेफ्ट साइड। तो राइट साइड जो होता है वो हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, राइट साइड है, ठीक है। राइट साइड जो हुआ हमारा क्या हुआ बताइए, हमारा जो राइट साइड हुआ वो राइट साइड दाहिना साइड हुआ और दाहिना साइड में ही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। आप ऐसे याद रख सकते हैं कि हम लोग कोई भी शुभ काम करते हैं, शुद्ध काम करते हैं, वो किस हाथ से करते हैं, दाहिने हाथ से करते हैं। लेकिन हृदय के केस में अपोजिट होता है, जो दाहिने साइड होता है वो अशुद्ध होता है, ठीक है। तो जो हमारा अशुद्ध रक्त होता है वो दाहिने साइड ही आता है। ये देखिए इंफीरियर वेना कावा और वेना कावा के थ्रू, सुपीरियर वेना कावा के थ्रू राइट एट्रियम यानी दाहिने साइड में आता है, ये भी राइट राइट वेंट्रिकल है, यहाँ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है फिर ऊपर जाता है ना। तो दाहिने साइड में किस प्रकार का रक्त होता है, अशुद्ध रुधिर पाया जाता है। तो मनुष्य के रुधिर में किस भाग में अशुद्ध रुधिर होता है, तो दाहिने भाग में। किसमें, दाहिने भाग में, ठीक है। दाएं भाग में अशुद्ध रुधिर पाया जाता है। क्या पाया जाता है, अशुद्ध रुधिर। मनुष्य के हृदय के किस भाग में अशुद्ध रुधिर होता है, तो दाहिने भाग में अशुद्ध रुधिर होता है। डन डन। हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य है, हीमोग्लोबिन का जो मुख्य कार्य है वो क्या है, तो हीमोग्लोबिन का काम तो रुधिर को लाल रंग प्रदान करना, सही है, ऑक्सीजन का परिवहन करना, परिवहन वृद्धि, तो ये तो है ही, लेकिन इस तो, प्रतिरक्षा उत्पन्न करना ये नहीं है, मेन है इस दोनों के काम। अब इसका भी में से कौन इंपॉर्टेंट है, मुख्य कार्य पूछ रहा है ना, तो अब ब्लड में ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करना, क्या, ब्लड में ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करना वो हीमोग्लोबिन का मेन काम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन में होता है, हीमोग्लोबिन में कितना परसेंट, हमने बताया था haem word plus globin part से मिला होता है, तो हीमेटिन पार्ट पाँच परसेंट होता है और ग्लोबिन पार्ट लगभग नाइन्टी फाइव परसेंट होता है। तो ये चीज़ हमारा आंसर ऑप्शन नंबर सी से मिल रहा है। तो ग्लोबिन लगभग नाइन्टी फाइव परसेंट है, हीमेटिन लगभग पाँच परसेंट है। तो ये हमारा हो गया हीमोग्लोबिन, ठीक है। इससे हमारा क्या हुआ, खत्म हुआ, खत्म तो नहीं हुआ, पार्ट वन क्लियर हो गया। आज के लेक्चर में इतना ही एमसीक्यू, और आई होप कि आपको चीज़ें सारी समझ में आई होंगी। अब हम लोग पार्ट टू की ओर बढ़ेंगे। मन से पढ़ते रहिए, ध्यान से पढ़िए, अच्छे से पढ़ते रहिए, रेगुलर बेसिस पे कंटिन्यूअस वे में रिवाइज करते रहिए। याद रखिएगा कि पढ़ा हुआ भूला क्यों और रोटी जला क्यों, क्योंकि उसे समय पर पलटा नहीं गया, ठीक है। तो अगर समय पर पलटेंगे नहीं तो याद रखिएगा आपका पढ़ा हुआ सारा बेकार हो जाएगा। बार बार टाइम टू टाइम उसको रिवाइज करते रहिए। संडे को मैं टेस्ट लेता हूँ, संडे को टेस्ट में जरूर आइए ताकि आप प्रेशर में रिवाइज करें और आपका सिलेक्शन हो सके, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.